आधे जरा मंत्रिमंडल इसका खुद का उप मुख्यमंत्री जेल में पड़ा हुआ है। तो ये चोरों का सरदार अली बाबा, चालीस चोर का अली बाबा है ये। महिलाओं की इज्जत वहां सुरक्षित नहीं है, हमारा धर्म वहां सुरक्षित नहीं है। आप हमको अपने यहाँ शरण दे तो उनको पाकिस्तानी बोलता है। कभी कसाब को पाकिस्तानी बोला है इसने? ये कांग्रेस वाले, ये केजरीवाल, ये क्या चाहते हैं? ये चाहते हैं कि इनकी बेटियां उठती रहें, इनका रेप होता रहे, ये कोठों पे बिकती रहें, ताकि ये अपनी सियासत, अपनी राजनीति यहाँ कर सके। थूकता हूं मैं ऐसी सियासत पे। सर्जिकल स्ट्राइक का सबूत मांगते हैं, आर्मी चीफ और गली का गुंडा बोलते हैं ये। और मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि यार इस देश के लोग कैसे वोट दे देते हैं। जो बांग्लादेश और pakistan में कर रहे हैं कि घर से खींच के ले जा रहे हैं, आप ही घर से खींच के ले जाएंगे और सौ यूनिट, और उस दिन वो सौ यूनिट और वो दो सौ यूनिट बिजली जो है ना, वो उस दिन आपको उसका करंट आपको तब लगेगा। अभी तो मजा आ रहा है, अभी आनंद आ रहा है।
अस्सलाम वालेकुम, मैं अमानतुल्लाह ओखला विधायक और चेयरमैन दिल्ली वक्फ बोर्ड। आज हमने यहाँ जो परसों रोहिंग्या के लोग जिस कैंप में रहते थे, एक महीने का राशन और दस दस हजार रुपया कैश मैंने दिए हैं, हर एक फैमिली को दस हजार रुपया।
जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं DO News. अगर Video पसंद आए तो Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो details pin comment, description box और स्क्रीन पर भी फ्लैश करेंगी। आप हमें सपोर्ट जरूर करें, आपके सपोर्ट की हमें आवश्यकता है। धन्यवाद।
नमस्कार साथियों, जैसा आपको पता है सीएए का कानून भारत में लागू हो गया है। इस कानून के लागू होने के बाद से जो विपक्ष द्वारा, जो खासकर केजरीवाल द्वारा जो उल जुलूल बयान दिए जा रहे थे, इसके विरोध में भारत में रहने वाले शरणार्थियों ने कल दिल्ली में विरोध प्रदर्शन किया। इससे नाराज होकर केजरीवाल ने इन पर बड़ा हमला बोलते हुए इनको ये बोला कि इनकी इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि ये दिल्ली में बैठ करके मेरे खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। हमारे साथ वैभव सर मौजूद हैं, हम जरा चर्चा करेंगे। सर, केजरीवाल वही एक जो टोन थी इनकी, मैं दिल्ली का मालिक हूँ, वो इनके इसमें भी दिख रही है। बोले इनको जो पाकिस्तानी हैं, इनकी इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि दिल्ली में बैठ करके विरोध प्रदर्शन करें, इनको जेल में डाला जाना चाहिए।
देखिए, ये वही केजरीवाल है ना जिसने बांग्लादेशियों को और रोहिंग्याओं को जो है बिजली का कनेक्शन दिलाया, राशन कार्ड दिलाया, वोटर आईडी बनवाई, इनके घर में इनको, इनको भी तीन सौ यूनिट फ्री बिजली दिलवाई। तो जो बांग्लादेशी और रोहिंग्याओं को बिजली कनेक्शन और पानी का कनेक्शन और उनको रहने के लिए छत और ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करा रहा है, उनको आईडी कार्ड बनवा के दे रहा है कि कैसे भी करके ये NRC से बाहर हो जाए।
हम्म, हम्म, हम्म,
हम्म, ये बेसिकली अगर सरकार NRC ला रही है तो उस NRC को अंडरमाइन करने का, उसको सबोटाज करने का काम तो ये कर ही रहे हैं। इनको इतने कागज़ दे दो कि ये सरकार इनको वापस न भेज सके, लेकिन सरकार को जिसको वापस भेजना है वो सरकार भेजेगी, ये निश्चिंत रहे। इनके आईडी और आधार से जो है, आपको याद होगा कि सरकार ने एक नोटिफिकेशन इशू करके कहा था कि आधार जो है आपकी नागरिकता का प्रमाण नहीं है। <laughs> ठीक है, वो नोटिफिकेशन इनके इन्हीं एजेंडा और इन्हीं प्रोपेगेंडा और इन्हीं इनिशिएटिव्स को काउंटर करने के लिए थी वो। ये आधार कार्ड जो है ना, वो आपकी नागरिकता या वोटर आईडी कार्ड आपकी नागरिकता का प्रमाण नहीं हो सकता कभी।
दूसरी बात, ये शरणार्थियों के ऊपर हमला कर रहा है, कायर आदमी है, बुजदिल है, जो दबे कुचले पीड़ित शोषित जो बेचारे pakistan से आए हुए हिंदू हैं, उन्हीं के ऊपर तो हमला बोलेगा ना ये। क्या करेगा? खुद करोड़ों अरबों रुपए का घोटाला करके बैठा हुआ है, चोर है,
पूरा मंत्रिमंडल जेल में।
आधे जरा मंत्रिमंडल इसका खुद का उप मुख्यमंत्री जेल में पड़ा हुआ है। तो ये चोरों का सरदार अली बाबा, चालीस चोर का अली बाबा है ये। ये बता रहा है कि हम जो है इसको बसने नहीं देंगे। तुम कौन होते हो किसी को बसने देने वाले और नहीं बसने देने वाले? तुम कौन होते? तुम्हारे लिए बांग्लादेशी और रोहिंग्या भारतीय है, और इन्हीं जगहों से pakistan से और बांग्लादेश आए हुए जो सताया हुआ हिंदू है वो पाकिस्तानी हो गया। अजमल कसाब अगर आता है भारत में छब्बीस ग्यारह का हमला करता है तो उसके हाथ में लाल कलावा बांध करके ये पॉलिटिकल पार्टीज उसको आरएसएस की साजिश बना देती हैं। मुंबई हमले को, ताज होटल पे हमले को, चर्च गेट पे हमले पे, कैफे लियोपोल्ड, ओबेरॉय होटल, ये सारे हमले जो है ये आरएसएस की साजिश थी। और जो पाकिस्तानी हिंदू शरणार्थी कागज लेकर के आया है, एप्लीकेशन दे करके आया है और कह रहा है कि माई बाप हम यहाँ पे हैं, हमारी जान बचाओ, हमारी बेटियों की, बहुओं की, महिलाओं की इज्जत वहाँ सुरक्षित नहीं है, हमारा धर्म वहाँ सुरक्षित नहीं है, आप हमको अपने यहाँ शरण दे, तो उनको पाकिस्तानी बोलता है। कभी कसाब को पाकिस्तानी बोला इसने? बोला कभी केजरीवाल ने? Imran Khan आता है तो Imran Khan के साथ बैठ करके जो है ही ही, ही करता ही है, Imran Khan के साथ बैठ करके तो दांत दिखाता है, उसको पाकिस्तानी बोलता है कभी ये? उसको मॉक किया कभी इसने? कितने पाकिस्तानी हिंदू हैं भाई? सारे पाकिस्तानी हिंदू, जैन, बौद्ध, पारसी, सिख सारे मिला दो तो बाईस तेईस करोड़ आबादी उस देश की, एक परसेंट से भी कम है वहां सारी माइनॉरिटी, यानी तेईस लाख भी नहीं है। साढ़े सात करोड़ आठ करोड़ जो है बांग्लादेशी और रोहिंग्या यहाँ पे बसाने के बाद इनको बीस बाईस लाख अगर सारे भी आ जाते हैं तो भी इनको उस बीस बाईस लाख से प्रॉब्लम है। इमेजिन कीजिए कि आपकी बेटी नौ साल की बेटी को आठ दस मुसलमान आए और उठा करके आपके घर से खींच के लेके चले जाए और जाकर तो उसकी शादी नौ साल की बच्ची की शादी किसी पैंतालीस पचास साल के आदमी से करा दे और चार साल उसका रेप करे, उसके बाद ले जाकर के उसको हीरा मंडी के कोठे पे बेच दे। आप एक पिता, आपके दिल पे क्या बीतेगी, कैसा फील करेंगे आप? सोच के देखिए एक बार एक पिता के तौर पे। अब मैं देखने वालों से भी कह रहा हूं, सबकी माँ है, सबकी बहनें हैं, सबकी बेटियां हैं। सोच के देखें आपकी बहन, आपकी बेटी, आपकी माँ को आपके सामने जो आंखों के सामने उठा करके ले जाए जाए गन पॉइंट के ऊपर और उनको ले जा करके उनका धर्म परिवर्तन कराया जाए, उनकी शादी कराई जाए, उससे चार गुना पांच गुना ज़्यादा उम्र दराज आदमी से, उसके बाद उसको चार साल बाद ले जाकर किसी कोठे पे बेच दिया जाए। आप एक पिता, एक भाई, एक बाप के रूप में आप क्या महसूस करेंगे? ये क्या चाहते हैं ये कांग्रेस वाले, ये केजरीवाल, ये क्या चाहते हैं? ये चाहते हैं कि इनकी बेटियां उठती रहें, इनका रेप होता रहे, ये कोठों पे बिकती रहें, ताकि ये अपनी सियासत, अपनी राजनीति यहां कर सके। थूकता हूं मैं ऐसी सियासत पे, थूकता हूं मैं ऐसी मानसिकता पे और थूकता हूं मैं इस तरह की राजनीति के ऊपर।
और देखने वालों में जो नहीं थूकता उसके ऊपर भी थूकता हूं मैं। जो लोग वोट देते हैं इनको, इन कांग्रेस वालों को, जो वोट देते हैं टीएमसी को, ममता बनर्जी को, जो वोट देते हैं उदयनिधि को, डीएमके को, जो वोट देते हैं आम आदमी पार्टी को, केजरीवाल को, वो हर वो एक इंसान संलिप्त है, वो इंसान जिम्मेदार है हर उस हिंदू बच्ची का जिसके साथ बलात्कार हो रहा है, जो कोठे पे बेची जा रही है। उसके पिता की, उसकी माता की, उसके परिवारजनों की, सबकी हाय इन सबको लगेगी और लगनी चाहिए। मानवता, मानवता है यार, राजनीति छोड़ो, साइड करो, धर्म भी छोड़ो, हिंदू है मुसलमान, मानवता है तुम्हारे अंदर, इंसानियत है, ये सिखाती है इंसानियत। इंसानियत भी तुमको कभी अंदर से नहीं झंझोड़ती, मानवता तुम्हें अंदर से नहीं कभी कहती कि नहीं ये काम गलत है, ये मत करो। हजारों की हजारों बच्चियां लापता हो जाती हैं, हजारों की हजारों बच्चियां हर साल बेची जा रही हैं, रेप किया जा रहा है, उठाई जा रही है। वो लोग यहाँ आपके यहाँ आना चाहते हैं और आप कहते हैं कि हम उन्हें आने नहीं देंगे, ये पाकिस्तानी है।
जेल में डालो।
कहता है कि सबको जेल में डालो और जेल से निकालो किसको? सिसोदिया को, सत्येंद्र जैन को, इन लोगों को जेल से निकाले, मुख्तार अंसारी को। ये अफजल गुरु की माफी की बात करने वाले ये बता रहे हैं।
इनको जेल में डालो।
क्या बताया जाए संजय, मतलब मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कई बार, कई बार नहीं भी होता और कई बार बहुत ज़्यादा होता है कि आप जब मुझे ऐसा लगता है कि यार अब ये इससे ज़्यादा नहीं गिर सकते, तब ये और गिरते हैं। लगता है अब यार इससे ज़्यादा क्या ही गिरेंगे ये, तब ये और गिरते हैं, न जाने कितना गिरेंगे। हम इनका राजनीतिक समर्थन भी करते थे किसी ज़माने में जब इंडिया अगेंस्ट करप्शन था, एक्सेप्ट करना चाहिए इस बात को। जब इंडिया अगेंस्ट करप्शन था तो हमने इनको सपोर्ट किया कि भाई ठीक है, अन्ना हजारे का मूवमेंट था, हमने सपोर्ट किया कि नहीं ये सही कर रहे हैं, भ्रष्टाचार बहुत है, कांग्रेस की गवर्नमेंट में भ्रष्टाचार था भी बहुत, लेकिन इसके विरोध में होना चाहिए। मतलब समर्थन से फिर हम इनके विरोध में आए, फिर इनके हम राजनीतिक विरोध में आए, फिर वैचारिक विरोध में आए, फिर हम मतलब अब अब तो मतलब हम घृणा के स्तर पे खड़े हैं कि यार हम तो हमें इनसे घृणा होती है, इनको थूकने का भी मन नहीं करता इनके ऊपर कि कितने घटिया लोग हैं यार ये।
अब तो घृणा होने लगी इस आदमी से।
सर्जिकल स्ट्राइक का सबूत मांगते हैं, आर्मी चीफ और गली का गुंडा बोलते हैं ये। और मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि यार इस देश के लोग कैसे वोट दे देते हैं। सौ यूनिट बिजली, दो सौ यूनिट बिजली, उस नौ साल की बच्ची के इज्जत और उसके जीवन से ज्यादा मूल्यवान है तुम्हारी दो सौ यूनिट बिजली। यार सोचो थोड़ा सा, आपकी दो सौ यूनिट बिजली एक बच्ची की इज्जत से ज्यादा कीमती है क्या? जो तुम दो सौ यूनिट बिजली खा रहे हो महीने की मुफ्त की, तुम्हारी बेटी नहीं है, तुम्हारी माँ नहीं है, तुम्हारी बहन नहीं है? और यही बांग्लादेशी, यही रोहिंग्या, यही खींच के ले जाएंगे एक दिन, जिनको ये बसा रहे हैं यहाँ पे।
नोएडा में सर हुआ नहीं था एक मामला, बिल्डिंग पे हमला किए थे, वो जो नौकरानी पकड़ी गई थी चोरी कर।
नौक बताइए, नौकरानी जो है वो घर में चोरी कर रही थी, घर वालों को शक हुआ, उन्होंने कै-, कैमरे लगाए, उनको पता चला कि यही चोरी करती है। उन्होंने उसको कन्फ्रंट किया अपार्टमेंट वालों ने, तो सारे बांग्लादेशी और रोहिंग्या ने मिलकर के हजार मतलब पाँच सौ हजार की तादाद में आ गए और उन्होंने अपार्टमेंट के ऊपर हमला कर दिया, सोसाइटी के ऊपर, और पूरी की पूरी पुलिस फोर्स और पीएसी बुलानी पड़ गई उनको जो है डिस्पर्स करने के लिए। तो आज अपार्टमेंट के बाहर हमले कर रहे, कल आप घर में घुस के खींच के ले जाएंगे, तब क्या करेंगे आप?
जो बांग्लादेश और pakistan में कर रहे हैं कि घर से खींच के ले जा रहे हैं, आपके घर से खींच के ले जाएंगे और सौ यूनिट, और उस दिन वो सौ यूनिट और वो दो सौ यूनिट बिजली जो है ना, वो उस दिन आपको, उसका करंट आपको तब लगेगा। अभी तो मजा आ रहा है, अभी आनंद आ रहा है, उसे करंट की जो ताप है आपको उस दिन महसूस होगी जब आपके घर से आपकी बहन आपकी बेटी को खींच के ले जाएंगे। और यही रोहिंग्या, यही बांग्लादेशी जिनकी वकालत ये कांग्रेसी और ये केजरीवाल और ये टीएमसी वाले और ये उदयानिधि और ये डीएमके और ये सारी पार्टीज कर रही है ना, इनकी बेटियां नहीं खींचेंगी, इसलिए बसा रहे हैं, आप ही खींचेंगी।
और हिंदुओं के वोट से देखिए, सिर्फ मुसलमानों के वोट से तो सरकार नहीं बन सकती ना, वो एक जो एक बना रखा था प्रोपेगेंडा वो तो ध्वस्त हो चुका है पूरी तरह से। तो हिंदू भी तो इनको वोट देता है, और कितनी हिम्मत आती है कि ये हिंदुओं के आने का ही विरोध कर रहे हैं इस देश में।
तो मैं वही तो कह रहा हूं, जब आरफा खानम ये कहती है कि यार मैं तो बाबर की बेटी हूं, मैं तो बाबर के वंश से आती हूं, तो मुझे तो आरफा से कोई शिकायत नहीं है।
हम्म, वो तो जोड़ती है खुद का बात,
कम से कम उसके अंदर इतनी सच बोलने की सकत तो है कि वो कह रही है कि मैं बाबर की बेटी हूं। केजरीवाल कब बोलेगा कि वो औरंगजेब का बेटा है? राहुल गांधी कब बोलेगा कि वो टीपू सुल्तान का बेटा है? भाई एक ममता बनर्जी कब बोलेगी कि मैं रजिया सुल्तान की नाजायज औलाद हूं?
बोलते भले नहीं बट पुत्र धर्म तो निभा रहे हैं,
भाई मुझे उनसे शिकायत नहीं है, राना अयूब से शिकायत नहीं है, आरफा से शिकायत नहीं है, मुझे जुबैर से शिकायत नहीं है, मुझे जीरो कंप्लेंट्स है इनसे। मुझे शिकायत इनसे है कि ये कब एक्सेप्ट करेंगे कि हम उनकी ब्लड लाइन के हैं, हम मुगलों की ब्लड लाइन के हैं, एक्सेप्ट करें ना। मुझे शिकायत उन हिंदुओं से जो इनको वोट देते हैं, जो मुसलमान उम्मत के साथ खड़े हैं और कहते हैं कि भाई जो रोहिंग्या और बांग्लादेशी उम्मती है, जो हमारा मुसलमान है, वो, वो उसको तो हम सपोर्ट करेंगे। मुझे उससे जीरो कंप्लेन है। मुझे उन हिंदुओं के ऊपर थूकने का दिल करता है जो इनको वोट देते हैं और अपने फेलो हिंदू साथ नहीं खड़े हो रहे। वो तो खड़े हैं यार, उनको तो सल्यूट है।
तो अपनी कौम के साथ खड़े हैं दुनिया में कहीं भी
इस देश को तीन हिस्सों में तोड़ने के बाद भी उनकी दादागिरी इतनी चलती है इस देश में कि वो कहते हैं कि नहीं, वहां से जो बंटवारा करके गए थे अगर वो वापस आना चाहते तो उनको वापस आने दो। हिंदू तो यहां से जाएगा नहीं, मुसलमान और ले आओ वहां से यहां, हिंदू को हम आने नहीं देंगे और मुसलमानों को जो है ले आओ, उनको तो हम इलीगली ही ले आ रहे हैं। वो कोई एप्लीकेशन दे करके शरणार्थी बन के तो आ नहीं रहे ना। बात यह है कि मुझे उनसे जीरो कंप्लेन है यार। वो अप, वो अपने लोगों के साथ खड़े, अपनी कौम के साथ खड़े, अपने कॉज के साथ खड़े। हालांकि इसकी कीमत वो फिर भुगतेंगे, एक बार भुगत चुके हैं 47 के पहले, ये फिर भुगतेंगे, इनको भी समझ आई नहीं है अभी। 47 के पहले ही भाई pakistan किसने बनाया? पंजाबियों ने नहीं, सिंधियों ने नहीं, पठानों ने खैबर पख्तूनख्वा के नहीं, बलोचों ने नहीं।
बलूचों ने भी
pakistan के लिए तो वोट दिया ही हिंदुस्तान के मुसलमानों ने था, उस पूरी मूवमेंट के लिए पैसा दिया ही हिंदुस्तान के मुसलमानों ने था, उनकी पूरी की पूरी लीडरशिप हिंदुस्तानी मुसलमान थे ना। जिन्ना वाज अ गुज्जू, वो तो गुजराती, लियाकत अली खान आपके यहाँ वेस्ट यूपी का था, सोहरावर्दी आपके बंगाल का था। भाई उनकी तो सारी की सारी लीडरशिप इंडियन थी। उनके स्पॉन्सर रामपुर का नवाब, हैदराबाद का निज़ाम, जूनागढ़ का निज़ाम, नवाब, मतलब यही सारे थे ना, महमूदाबाद के नवाब, यही सारे फंडिंग करते थे ना। और कौन फंडिंग कर रहा था?
तो पैसा देने वाले भारतीय, वोट देने वाले भारतीय, मूवमेंट चलाने वाले भारतीय, लीडरशिप सारी भारतीय, तो बना लिया pakistan.
तभी तो कहते हैं आज भी सीना तान के किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़े है।
इनका जितना दिल करेगा वो उतनी बार तोड़ेंगे, जितना दिल करेगा उतनी बार जोड़ेंगे, जिसको दिल करेगा उसको आने देंगे, जिसको दिल करेगा उसको नहीं आने देंगे। दुनिया में ऐसा आपने कहीं देखा है कि माइनॉरिटी जो है वो मेजोरिटी को डिक्टेट करती है? और करती नहीं है, पिछले अस्सी साल से लगातार करती ही आ रही है। मतलब वो सिलसिला रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। और सफर कौन करेगा इन सब में?
हिंदू।
हिंदू। क्योंकि जो मुसलमान भाई हिंदुस्तान से वहां गया हिजरत करके, कराची गया, सखर गया, हैदराबाद गया, वो तो पांच में से दो भाई यहां छोड़ के तीन गए, एक बुआ यहां छोड़ के दो मौसियां वहां चली गई। मतलब यहां कब्जा नहीं छोड़ा किसी ने, इक्का दुक्का एक परसेंट ने छोड़ा। हिंदू जो वहां से डिस्प्लेस हुआ वो हंड्रेड परसेंट डिस्प्लेस हुआ, जो सिख डिस्प्लेस हुआ वो हंड्रेड परसेंट डिस्प्लेस हुआ। अब ये सोचिए कि नुकसान तो सिर्फ हिंदू का हो रहा है, तमाशे इनके लगे हुए, नुकसान हिंदू उठा रहा है। सीए हो जाए तो उसका विरोध ये कर रहे हैं, सीए ना हो तो सफर हिंदू करे वहां रह के।
तो सर ऐसा कौन सा देश होगा जो जैसे अपने यहाँ रोहिंग्या जिस तरह से अवैध रूप से घुस के आते हैं, कौन देश होगा जो अलाउ करेगा? दुनिया में कहीं नहीं है कोई देश।
यार दुनिया में कहीं नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ यह है कि आप ये देखिए यार कि निकरागुआ और मतलब ये सारी इस तरह के जो छोटे छोटे देश हैं, सोमालिया जैसे, मतलब कहते हैं ना बनाना रिपब्लिक हैं, वहां पे भी ऐसा नहीं है, सब कुछ छोड़ दिया। afghanistan तो यहीं पास में ही है, afghanistan में आप जाकर के बसना चाहेंगे आप बस जाएंगे क्या?
हम्म, हम्म।
अफगान आपको वहां रहने देगा?
जो थे वो तो सब सिख बेचारे वो आखिरी भाग के आ गए।
जो बचे थे वो तो भाग के आ गए, उनको दस हिंदू और सिख बर्दाश्त नहीं थे afghanistan में, दस गिनती के उतने बड़े मुल्क में। मतलब afghanistan जैसे सोमालिया, निकरागुआ, ये मतलब इस तरह के भी जो देश हैं वो अलाउ नहीं करते यार। हम जो है पता नहीं कैसा, मतलब बनाना रिपब्लिक का भी बनाना रिपब्लिक इन लोगों ने इस देश को बना दिया है कि जिसका दिल करे सात करोड़ आठ करोड़ लोग आए यहाँ रहे, फर्स्ट क्लास मौज काटे, एकदम बिजनेस करें, व्यापार करें और हिंदुओं के टैक्स के पैसे पे सब्सिडी भी खाएं। मतलब अजीब मेला लगा हुआ है इस देश में। और सबसे बड़ी बात संजय, आपने कभी ये सोचा है, एक कांग्रेस पार्टी विरोध कर रही है, एक इटालियन महिला सोनिया गांधी जो इटालियन है वो आकर के इंडियन हो सकती है, इंडिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को लीड कर सकती है, इस देश में दो दो बार सुपर प्राइम मिनिस्टर बन सकती है, इस देश में कानून बना सकती है और ये डिसाइड कर सकती है कि भारत का कौन नागरिक होगा कौन नहीं होगा। जो पच्चीस हजार साल से हिंदू यहां रह रहा है वो हिंदू यहां पे भारत का नागरिक बन सकता है या नहीं बन सकता है, इसका विरोध या समर्थन सोनिया गांधी एक इटालियन महिला करेगी। लेकिन जो पच्चीस हजार साल से रहने वाला हिंदू है वो अपना भविष्य, अपना फेट खुद नहीं डिसाइड कर सकता कि वो भारत का नागरिक होगा या नहीं। ये आयरनी देखिए, इस देश की बदकिस्मती देखिए। मैं जो विरोध करता हूं ना, ये कांग्रेस के वोटर्स को और आम आदमी पार्टी के और डीएमके और ये टीएमसी को जो वोट देते हैं, मैं इनके ऊपर इसीलिए थूकता हूं कि थोड़ी शर्म आपको भी आनी चाहिए। आप एक इटालियन महिला को अधिकार देने को तैयार हैं, उसको भारत की नागरिकता, उसको सुपर प्राइम मिनिस्टर बना करके अपने सिर पे बिठा लेते हैं, शर्म नहीं आती है। और एक भारतीय जो हिंदू जो पिछले पच्चीस हज़ार साल से सिंध में, पंजाब में, इन हिस्सों में रह रहा है आपके, उसको आप कहते हैं कि नहीं हम आने नहीं देंगे। सोनिया गांधी विरोध करती है, कांग्रेस पार्टी विरोध करती है और ये केजरीवाल विरोध करता है, तो आप उसके सम, आप उसको वोट देते हैं? सारी शर्म बेच खाई है आपने, उन मासूम बच्चियों का चेहरा नहीं दिखता आपको? यार आठ साल नौ साल की बच्ची क्या होती है संजय? आपकी बच्ची है, छोटी है, सोच के देखिए जरा, एक पिता के तौर पे आपको कैसा फील होता है। ये हमको बोलते हैं कि बांटने की राजनीति हो रही है।
और सर ये केजरीवाल है जो जो खालिस्तानी मूवमेंट है उसको सपोर्ट करता है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट दोनों तरह से, और सिखों से इसका प्रेम नहीं है जो वहाँ से बेचारे यहाँ आना चाहते हैं।
यार करतारपुर करतारपुर गुरुद्वारा की जो ग्रंथि है, करतारपुर गुरुद्वारे की ग्रंथि उसकी बेटी को उठा के लेके गए, आज तक चार पाँच साल हो गए, आज तक वापस नहीं किया। उसकी बेटी के साथ चार पाँच साल से जो है वो रेप कर रहे हैं, उसको रखा हुआ है, वापस आज तक नहीं किया और आज तक ले नहीं पाए और न ले पाएंगे। और जो सिख वहां से pakistan से भारत आ सकते हैं इस लॉ की वजह से, तो पंजाब में जिन सिखों ने आम आदमी पार्टी को वोट दिया, मैं उनसे कहता हूं, और जो लोग देख रहे हैं उन सिखों को ये वीडियो भेजे मेरा, जो आम आदमी पार्टी को और केजरीवाल को सपोर्ट करते हैं, कि करतारपुर गुरुद्वारे की जो ग्रंथि की बेटी थी वो आज तक वापस नहीं आ पाई पांच साल से, और वहां से आने वाले सिखों का विरोध करने वाला केजरीवाल, आप उस, आप उसको वोट देते हैं? सिक्खी के आपसे बड़ा सिक्खी का दुश्मन कोई नहीं हो सकता अगर आप आम आदमी पार्टी को वोट देते हैं तो। आप चाहते हैं कि सिखों की बेटियां वहां इस तरह से उठते रहे? यार करतारपुर साहब गुरुद्वारे की ग्रंथि से बड़ा, उससे बड़ा कौन सा सिख है pakistan में? उसकी बेटी जब नहीं वापस आ पाई आज तक, तो यार जो आम सिख है वो बेचारा, वो उसकी क्या हालत होगी वहां पे?
उनकी तो खबरें भी नहीं आ पाती बाहर pakistan से।
और इतना मीडिया में आने के बाद, इतना विरोध होने के बाद, इंटरनेशनली इस मुद्दे को उठाने के बाद उन्होंने वापस नहीं की, कहा नहीं देंगे, और पाकिस्तानी स्टेट नहीं ले पाई वापस। ये जो सिख वोट देते हैं आम आदमी पार्टी को, उनको भी सोचना चाहिए यार, मतलब क्या मुंह दिखाओगे ऊपर जाके कि ये तुम्हारा कंट्रीब्यूशन है सिखी के लिए, सिख बेटियों की इज्जत और उनकी आबरू के लिए ये तुम्हारा कंट्रीब्यूशन है कि तुमने केजरीवाल को वोट दिया था, तुमने कांग्रेस को वोट दिया था, जिन्होंने नाइनटीन एटी फोर में दंगे कराए इस देश में। नहीं समझते, नहीं आंखें खुल रही इनकी। मैं कहता हूं यार ये जो मोपला मुस्लिम्स है केरल में, ये तो खुद को अरब कहते हैं, वो तो अपने आप को भारतीय मुसलमान मानते ही नहीं है। उनका तो ये भाई अरब जो ट्रेडर्स आते थे केरल में मसालों के लिए और वहां से कॉफ़ी लेके आते थे यमन से और इधर से सऊदी अरब से, वहां से कॉफ़ी लेके आते थे और यहाँ से मसाले लेके जाते थे। वो वो जो अरब ट्रेडर्स आते थे वो यहाँ पे लोकल जो मलयाली औरतें थी उनके साथ शादियां करते थे, उनके साथ बच्चे पैदा करते थे। तो उनके जो बच्चे होते थे वही हैं ये मोपला मुस्लिम्स।
तो वो जो खुद को अरब अरब मानते हैं वो यहाँ के नागरिक हो सकते हैं,
वो यहाँ के नागरिक हो सकते हैं, और जो पच्चीस हजार साल से यहाँ के नागरिक हैं वो यहाँ के नागरिक नहीं हो सकते।
वो यहाँ के नागरिक नहीं, वो पाकिस्तानी है।
वो वो मोपला मुस्लिम डिसाइड करेगा कि ये भारत के नागरिक बनेंगे या नहीं। जो खुद को अरब बोलता है मोपला, वो डिसाइड करेगा कि जो रामदीन आ रहा है सिंध से वो भारत का नागरिक है या नहीं, या राम सुजान जो आ रहा है पंजाब से ये भारत का नागरिक होगा या नहीं। ये वो अरब डिसाइड करेगा जो खुद को अरब कहता है, मोपला मुस्लिम, केरल में बैठा हुआ। केरल में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। क्या अकल हमारी घास चरने चली गई, हमें चीजें दिख नहीं रही हैं। हम हम एक देश हैं या नहीं है? हिंदू एक कम्युनिटी है या नहीं है? बोल दो यार, हिंदू कोई कम्युनिटी नहीं है। हम कोई धर्म है या नहीं है? हमारी कुछ धार्मिक मतलब प्रिंसिपल्स हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, जिम्मेदारियां कुछ हैं हमारी धार्मिक तौर पे भी या नहीं है? सिर्फ पर्सनल है, सिर्फ व्यक्तिगत है। मेरी जिम्मेदारी मैं हूं, मेरा बेटा है, मेरी बीवी है, बस इतनी मेरी जिम्मेदारी है। बाकी मुझे ना धर्म से लेना देना, ना समाज से लेना देना, ना हमें किसी चीज़ से। बोलते हैं हमें नहीं लेना देना। कमेंट सेक्शन में जाएं और लिखें हमारा लेना देना नहीं है, हम आपसे शिकायत नहीं करेंगे। फिर आप अपने कर्मों का फल आप खुद भुगतेंगे। जब यही बांग्लादेशी जो आज अपार्टमेंट्स में हमले कर रहे हैं, जब आपकी बेटियां खींचेंगे तो हम भी बैठेंगे यहाँ पॉपकॉर्न लेके, हम बढ़िया ताली बजाएंगे, मजे लेंगे हम देख कर।
बंगाल में तो देख ही लीजिए ना सर, रोहिंग्याओं ने क्या कर रखा है, संदेश खाली कितना बड़ा मामला हुआ।
यार तो अभी इनके साथ नहीं हुआ ना, संदेश खाली में हिंदुओं के साथ हुआ तो हुआ, हमारे साथ नहीं हो रहा ना, तो हमारे साथ नहीं हो रहा, ठीक है, हमारे साथ होगा तो देखेंगे, तब हम कंप्लेन करेंगे, तब हम शिकायत करेंगे कि आरएसएस क्या कर रही थी, विश्व हिंदू परिषद क्या कर रही थी, बीजेपी क्या कर रही थी, इन्होंने हमें क्यों नहीं बचाया। वोट तुम आम आदमी पार्टी को दोगे, वोट तुम तृणमूल कांग्रेस को दोगे, वोट तुम डीएमके को दोगे, और सिक्योरिटी तुमको संघ और वीएचपी और बजरंग दल देगा। क्यों देगा भाई? आपको जब समझाया जा रहा है, आपको बताया जा रहा है कि आप ये काम कर रहे हैं, ये गलत है, ये आपके नुकसान की चीज़ है, इससे आपको नुकसान होगा, आप अपने घर पे इनवाइट कर रहे हो इन लोगों को, मत इनवाइट करो, तो आपको समझ नहीं आ रही बात। आप मत विरोध करो इसका। अगर आप इसका विरोध करोगे तो इसका नुकसान सिर्फ आपको होगा और किसी को नहीं होना। तो आपको बात समझ में नहीं आ रही, तो ठीक है, तो आप तैयार रहे, आप तैयार रहे उस चीज़ के लिए जब आप खुद ही आप इनविटेशन दे रहे हैं।
अभी और अभी सर चार साल हुए हैं यहाँ दिल्ली वालों ने ही भुगता है शाहीन बाग के आड़ में जो दंगे की तैयारी हुई, सारा आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता था उसमें, इनके विधायक, इनके पार्षद सारे इन्वॉल्व थे, कोर्ट में सब, फिर भी लोग सीखने को तैयार नहीं है।
वही बात है ना, नहीं है तो ठीक है, तो भुगते। दिल्ली में रहने वाली एक बहुत बड़ी आबादी है ना जो pakistan से माइग्रेट करके आई है, एक बार कर चुके हैं माइग्रेट, एक बार और कर लेंगे। लास्ट जनरेशन ने माइग्रेट किया था, एक बार ये और कर लेंगे, क्या दिक्कत है? मसला ही कोई नहीं है, कोई इशू नहीं है, प्रैक्टिस है उनके पास, कोई दिक्कत नहीं, कर लेंगे, एक बार और कर लेंगे माइग्रेट, आपका क्या जाता है।
और देखिए, मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि कैसे मूर्ख लोग हैं ये। ये कहते हैं कि इलेक्शन के टाइम पे क्यों किया, इलेक्शन के टाइम पे क्यों किया है। देखिए, इलेक्शन के टाइम यार बीजेपी का मैनिफेस्टो था, बीजेपी के मैनिफेस्टो में लिखा हुआ है राम मंदिर बनाना है, बीजेपी के मैनिफेस्टो में था आर्टिकल 370 हटाएंगे, बीजेपी के मैनिफेस्टो में था कि CAA NRC लेके आएंगे। उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में दिया था, अचानक से क्या हुआ है इसमें? मतलब आप राजनीतिक रूप से मूर्ख है ना, क्योंकि जो मैनिफेस्टो में लिखा हुआ है आप कहते हैं यार ये एकदम अचानक से कर दिया, इलेक्शन के टाइम पे कर दिया, ऐसे कर दिया। भाई उन्होंने लिखा था कि हम अगले इलेक्शन से पहले ये चीज करेंगे, तो कर दी उन्होंने।
भाई इन्होंने क्या रहा है ना, मैनिफेस्टो तो ये जनता को उनके लिए मूर्ख बनाने का साधन रहा है, कुछ भी लिख दो करना तो होता नहीं, तो उनको वही लगता है कि बीजेपी ने कर दिया, अरे कैसे कर दिया, मतलब सरप्राइजिंग हो गया ना इनके लिए, इसलिए ये व्याकुल हो जा रहे हैं।
बीजेपी अपने मैनिफेस्टो में लिख के लाई थी ऐसा कि भाई राम मंदिर हम बनाएंगे चुनाव के पहले, हम CAA NRC लेके आएंगे चुनाव के पहले, हम आर्टिकल 370 हटाएंगे चुनाव के पहले, हम ये फला काम करें।
और इन्हें मुद्दों पे जीती जनता ने वोट दिया उसको,
वो किए उन्होंने वो सारे काम।
हम्म।
तो कहते अचानक से इलेक्शन के पहले फलाना ढिकाना, यार वो सब इलेक्शन मैनिफेस्टो में लिखा हुआ था। तुमको तो ये ढूंढना चाहिए कि इसमें से कौन सा काम है जो बीजेपी ने नहीं किया है,
<laughs> उस उस पर टारगेट करो कि भाई
और उस पर टारगेट हो, देखो तुमने ये नहीं किया, देखो तुमने ये भी नहीं किया, वो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मैनिफेस्टो कभी देखा ही नहीं। तो इस बार जो 24 का चुनाव है, मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि बीजेपी का मैनिफेस्टो देखें खोल के एक बार, जब अभी मैनिफेस्टो आएगा, ताकि बाद में ना बोले कि देखो ये भी कर दिया, देखो ये भी कर दिया, देखो ये कैसे कर दिया, इन्होंने बताया नहीं, लोगों को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया।
ताकि बाद में रोना ना पड़े, क्या।
वो मैनिफेस्टो में लिखा हुआ सब कुछ। ये pakistan वालों ने जब विरोध किया था कि ये अचानक से कैसे हटा दिया सी आर्टिकल 370, 35A और ये, यार उनको भी मैंने यही कहा था, मैंने कहा यार उसका मैनिफेस्टो पढ़ लेते, मैनिफेस्टो में लिखा था, कोई इंटेलिजेंस की जरूरत नहीं थी ISI की, मैनिफेस्टो में लिखा हुआ था, ओपन सोर्स इंटेलिजेंस भी बता देती तुमको।
हम्म थ्री सेवेंटी।
मुझे जीरो कंप्लेंट्स हैं आरफा से, मुझे जीरो कंप्लेंट्स हैं जुबैर से, मुझे जीरो कंप्लेन है इन सब से, या ये जो उम्मती हैं जितने भी हैं, मुझे जीरो कंप्लेंट्स हैं। मुझे मगर मुझे कहूँ अगर किसी को शर्म आनी चाहिए तो उन हिंदुओं को आनी चाहिए जो इनको वोट देते हैं, उन हिंदुओं को आनी चाहिए जो इनकी वकालत करते हैं, उन हिंदुओं को आनी चाहिए उन बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ की बातों में आते हैं, ये स्वरा भास्कर, दीपिका पादुकोण और इनके जैसे जो कहते हैं नारे लगाते हैं कि कागज़ नहीं दिखाएंगे और जाके जेएनयू में और शाहीन बाग में खड़े हो जाते हैं। इनको शर्म आनी चाहिए कि ये वो लोग हैं जो एक पेज का निबंध नहीं लिख सकते। अगर मैं कह दूं कि गाय के ऊपर निबंध, जो पहली कक्षा में बच्चे को कहते हैं गाय के ऊपर निबंध, मैं चैलेंज करता हूँ दीपिका पादुकोण को इस चैनल से एक पेज का हिंदी में गाय के ऊपर निबंध लिख करके मुझे दिखा दे, या अंग्रेजी में ही दिखा दे। एक पेज का, 2000 वर्ड का आर्टिकल नहीं चाहिए, एक पेज का निबंध मुझे दीपिका पादुकोण या बॉलीवुड के जितने भी सेलिब्रिटीज हैं लिख के दिखा दें, तो मैं अपनी सारी बातें वापस ले लूंगा।